साथियों नमस्कार। बहुत सारे छात्रों का मुझे मैसेज मिलता है कि उनकी फॉर्म में गलती हो गई है। किस प्रकार की गलतियां हुई हैं और आगे का रास्ता क्या है, हम इस पे बात करेंगे, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने अपने प्रॉब्लम को जिस तरह से एड्रेस करवाने की कोशिश की, हम वो मेथड आपको भी बताते हैं। देखिए, ये ओटीआर है, इसमें फॉर्म में भरते समय ना आप एक एक पर्टिकुलर्स को मिला लें, उसके बाद ही आप अपने फॉर्म को सबमिट करें। ये बहुत बेसिक सा चीज़ है, बट फिर भी गलतियां हो जाती हैं, कई स्तर पे गलतियां हो जाती हैं। कई लोग किसी और को फॉर्म भरने को देते हैं। देखिए, मैं तो ये बिल्कुल नहीं कहूँगा। सबसे पहले ये आप ईमेल आईडी नोट करें, बीपीएससी पीएटी मैं बड़ा कर दे रहा हूँ, hyphen B H at the rate N I C dot in, ये मेल आईडी आप नोट कर लें, ठीक है। और इसी पर आपको मेल करना है। ये वर्तमान के जो मेंबर्स हैं, secretary, joint secretary, deputy secretary, under secretary, और ये आप नंबर नोट डाउन करें। कोई भी परेशानी होती है तो ये आईटी सेक्शन का है और इंक्वायरी सेक्शन का है। नाउ मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिली कि बहुत सारे छात्रों ने बताया कि जब यहाँ पे कॉल किया जाता है तो एग्ज़ाम कंट्रोलर सर से मिलने को कहा जाता है या उनसे बात करने को कही जाती है कई केसेस में। तो हम सारी चीज़ों पे बात करते हैं। देखिए, पहली चीज़ कि साइब की जो अधिकतर मुझे कंप्लेंट्स मिले हैं वो साइबर कैफ़े में लोगों ने भरवाया है, और वो लोग आपके फॉर्म को उतना सीरियस क्यों लेंगे? आप जो बोलेंगे वो जल्दी जल्दी भर देते हैं, उनके पास और भी काम होता है। तो आप, मैं तो कहूँगा आप खुद से भरें, अपने आप भरें। आप किसी भी व्यक्ति को यह काम ना सौंपें प्लीज़, क्योंकि बहुत सारे लोगों का किसी का केवल सीडीपीओ भर दिया, बताइए कितनी बड़ी समस्या होगी। 200 एसडीएम, 200 एसडीएम आप चिल्ला रहे हैं और केवल सीडीपीओ पर टिक करके आ गए, तो ये काम नहीं करना। ना वेरीफाई करना है, ठीक है, आपको 24 मिनट का समय मिला है, बट उसके बावजूद भी मैं बताता हूं कि आपको कैसे जल्दी भर लेना है। आप जितने पर्टिकुलर्स हैं आपके, एक बार फॉर्म को खोलिए, जैसे पॉइंट नंबर 1 2 3 एक रफ कॉपी में आप लिख लीजिए और सीधे उसको फीड करते चलिए। आप देखेंगे कि 10 से 12 मिनट में ये आपकी टोटल फिल हो जाएगी। जैसे मान लीजिए कि दो लोगों का नाम भरना है जिनको आप जानते हैं, जो आपके रिलेशन में नहीं है, तो अगर आपने पहले से नाम भर लिया, जैसे नंबर 1 पे एक एक्स है और उनका एड्रेस ये है, और नंबर 2 पे वाई है और उनका एड्रेस ये है, तो आपके लिए ये ईजी हो जाता है ना। जैसे मान लीजिए आपके चेस्ट का है तो फुलाए हुए और बिना फुलाए हुए, तो अब क्या फॉर्म भरने के क्रम में आप उसको नापेंगे? नहीं। और उनको सेंटीमीटर में, इंच में, जो भी पर्टिकुलर्स आपसे मांगते हैं, आप इस पॉइंट ऑर्डर में लिख लें और फटाफट उसको भरते चलें। और वेरीफाई, रीवेरीफाई आप जरूर करें, जब तक पूरा आश्वस्त ना हो जाए आप फॉर्म को सबमिट ना करें। नाउ जो मेल आईडी हमने आपको अभी दिखाया ऊपर, ये मेल आईडी आप नोट डाउन कर लें, ये वाला मेल आईडी, और इसी पे आपको आयोग को मेल करना है। देखिए, बीपीएससी एक काम करता है, जो आप मेल करते हैं, मैंने पास्ट में भी देखा है, बीपीएससी में उसको कंसीडर किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि आपको कोई भी समस्या है तो अधिकतर लोगों को अगर कोई समस्या आ रही है तो आयोग कंसीडर कर लेता है उसको कि ठीक है। जैसे आपने देखा कि करेक्शन वाला भी आया, तो करेक्शन वाला दिक्कत की बात यह है कि केवल ओटीआर अभी हो रहा है और ज़रूरत है कि पूरे फॉर्म को, जो एप्लीकेशन फॉर्म है उस पूरे फॉर्म में कोई सुधार की व्यवस्था नहीं है। तो मेरी भी आयोग से गुजारिश है कि आयोग पूरे फॉर्म में करेक्शन के लिए ऑप्शन दे दे, क्योंकि उससे जैसे मैं मैंने बताया ना कि कई सारे लोगों को मैं जानता हूं जिनका केवल सीडीपीओ टिक हो गया है। अब मान लीजिए इसमें बारह सीट है तो बारह सीट के लिए वो थोड़े तैयारी करेंगे। अगर केवल सीसीई टिक हुआ है तब तो ठीक है। अब गलतियां तो हो गई हैं, ये आयोग की गलती तो नहीं कहेंगे, ये आपकी गलती है कि आपने वो टिक किया है, बट फिर भी आयोग से आप लोग रिक्वेस्ट कीजिए कि हमसे गलती हो गई है, अनजाने वश गलती हो गई है और ऐसा आपकी समस्या नहीं है, बहुत सारे लोग हैं जिनकी समस्याएं हैं। तो आयोग जो है इस पर आपको करेक्शन के लिए यूं कहें कि एक ऑप्शन दे दे। कई सारे लोगों का आधार में मिस्टेक हो गया था, तो आधार का तो अब आपके पास ऑप्शन है, अब आप जा करके चेंज कर लीजिए उसको। अच्छा, कुछ लोगों का पूछना है कि क्या अगर जैसे कि अगर इस साल अगर कोई ओटीआर में चेंज करते हैं तो उसके लिए अलग से फी की डिमांड करेगी क्या? देखिए, मान लीजिए कि आप मेल हैं और आपको छः सौ रुपये जमा करना है और आप फीमेल कैटेगरी में फॉर्म भर दिया आपने और डेढ़ सौ रुपये जमा कर दिया, तो इस केस में तो आपको पे करना पड़ेगा ना, इस केस में तो पे करना ही है, वरना अन्य स्थिति में आप क्यों पे करेंगे? आप जो भी पर्टिकुलर्स दिए जाते हैं, नोटिस दिए जाते हैं, आप नोटिस को एक बार नहीं, अगर कोई भी आप चेंजेस कर रहे हैं तो मल्टीपल टाइम्स उस नोटिस को पढ़ें और इंटरप्रेट करें कि इसका मीनिंग क्या है और फिर आप आगे बढ़ें, क्योंकि फॉर्म की एक गलती आपको बाहर कर सकती है पूरे प्रोसेस से। आप ये ध्यान देंगे। फोटो मैंने बार बार कहा है कि आप फोटो ठीक से आप अपना खींचेंगे, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस को जो लाइव फोटो खींचते हैं वो कवर करे, पीछे जो है वो कोई तकझक वाली स्थिति ना हो, एकदम साफ क्लियर बैकग्राउंड हो, आपके चेहरे पे लाइट पड़ता हो ताकि फ़ोटो आपका साफ आ जाए। तो नहीं तो क्या होता है, कई लोग दस बारह बरस पहले का फ़ोटो लगा देते हैं तो वो नहीं आ पाता। और फ़ोटो का आप ये चिंता नहीं करेंगे कि फ़ोटो जो है वो बहुत हैंडसम नहीं आ रहा है या फिर बहुत ब्यूटीफुल नहीं आ रहा है, वो ठीक है, वो आधार कार्ड वाला जो फ़ोटो होता है उसी तरह आता है, बट ठीक है। तो ये इस पे आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपका कोई प्रॉब्लम हो, और ये जो है इस पे आप मेल कर दीजिए। मेल करेंगे, अगर आपके साथ दिक्कत है तो आप मेल कीजिए, आपके साथ दिक्कत नहीं है तो अनायास मेल ना करें, ठीक है। धन्यवाद।